अजमेर दरगा पर सरतन से जुदा नारे लगाने के मामले में आरोपी गोहर चिष्टी को पुलिस ने किरफतार कर लिया है वो मामले के तुल पकड़ने के बाद अजमेर से भाग कर हाइदराबाद चला गया था पुलिस से बचने के लिए उसने अपना भेस बदल दिया था इसके लिए उसने सर के बाल और दाड़ी छोटा करवा लिया था राजस्थन पुलिस उसे गिरफतार कर जैपूर ले आई है पुलिस सूत्रों के मुताबिक हाइदराबाद के रहने वाले अमनुल्ला ने गोहर चिष्टी को शड़न दी थी अजमेर से भागने के बाद वो उसके घर में ही छुपा हुआ था जैसे ही गोहर चिष्टी हाइदराबाद एड़पोर्ट पर उत्रा था उसके तुरंद बाद अमनुल्ला उसे हवाई अड़े से रिसीव कर अपने घर ले गए थे राजस्थन पुलिस ने गोहर चिष्टी के साथ अमनुल्ला को भी गिरफतार किया है अजमेर के अडिशनल स्पी विकास संगवन ने बताया कि गोहर चिष्टी अजमेर दरगा की देखभाल करने वाला खादिम है उसने 17 जून को दरगा के बाहर बीजेपी निता नूपुर्शर्मा के खिलाफ सरतन से जुदा के भरकाव नारे लगाए थे उसके साथ दरगा के दूसरे खादिम आदिल चिष्टी और सरवर चिष्टी भी थे इन में सरवर चिष्टी गोहर चिष्टी का चाचा है जबकि आदिल चिष्टी सरवर चिष्टी का बेटा और गोहर चिष्टी का चुचेरा भाई है अब वो पुलिस की हिरासत में है और पुलिस इस केस की जाच कर रही है